तो आगे तुम, बड़ा जल्दी आगे हमेशा तो लेट करके ही आना है तुमको वहीं कहते न, क्यों कहते अरे यार मैं तुम से कुछ पूछ रही हूँ, जवाब क्यों नहीं दे रहे हो काना लगा दू कितनी बार काया है वहां मज जाया करो जब भी जाते हो, दन बाते तुन कर आ जाते हो और आने के बाद मुल लटकावा रहता है तुमारा कम से कम अज़ा खान है वहाँ जाये भी न, तो तुमको रहा नहीं जाता है तुम ना अज पैसला करी लो तुमको मेरे ताख रहना या अपनी फैमिली के साथ क्योंकि उनकी बेना तुमारा दिल लगता ही नहीं है है न? तुम खाना लगा रही हो या मैं ऐसे ही सोजाऊ सोजाऊं? क्या सोजाऊं? आज ना तुम फैसला करी लो फिर तुमको जो करना है, करते रहना वहाँ से आने के बाद ऐसे बैट जाते हो जैसे पता नी क्या लुट गया हो तुमारा अरे यार नहीं देखा जाता मुझसे तुमारा ये उदास चाहरा तुम्हें कोई फर्क नहीं पड़ता ना? तुम्हें कोई फिक्र ही नहीं है मेरी पता नी ये सब कब तक चलेगा? भगवान के लिए मुझे जीने दो हाथ जोड रही हो तुम और तुम्हारे परिवार के पिछ फिस गई हूँ मैं नहीं देखा जादा मुझसे ये सब ना तुम मेरी बाते सुनते हो और ना ही तुम्हारे परिवार वाल कब तक चलेगा ये सब? आज बता दो तुम उझे अरे? कुछ तुम दे जो नहीं हो तुम? सुनो तुम पहले मिली बार तुम्हारे लिए मैं ज्यादा जरूरी हो ये तुम्हारे परिवार वाल मेरे लिए सब से ज्यादा जरूरी मैं था मैं मरा नहीं हो लेकिन अब जिन्दा भी नहीं है ऐसा लगता है जैसे कोई जिन्दा लाश हो है उन्हें लगता है कि तुम्हारे लिए मैं अपने घर वालों को छोड़ दे और उन्हें लगता है कि मैं शादी के बाद अब उनका नी रा समाज वाले कहते हैं कि शादी के बाद इक व्रकी परा ही हो जाती है लेकिन एक लगभा शादी के बाद पडाय आने बलकि बुरा हो जाता है इसको किसको खुश रखे समझे है चलिजन के प्रेया गान बैखाया अब के खुशी का देखते देखते पर सबसे जादा बुरा तो तब लगता है, जब सबको खुश रखते रखते वो खुद बुरा बन जाता है, परिवार को खुश करो तो बीवी बुरा मान जाती है, बीवी को खुश रखो तो परिवार बुरा मान जाती है, पीस रहों यार लड़के को दो रहों पे लाकर जाता है जहां एक राह बीवी की तरफ दूसरा परिवार की तरफ जाता हूँ नहीं चल सकता मैं दूनों राहों को साथ लेकर एक को चुनू तो दूसरे के नजरमें गलत हो जाता हूँ तुम तो अपने मापापा से रोज बात करती हो, लेकिन मैं तो अपने घरवाले से खोशी का इढ़ार तक नहीं घरवाता हूँ, खोशी तो जोड़ो बात ठेकने जाता हूँ, मुझे पता ही नहीं कि क्या बात हूँ शादी के पहले तो सब कुछ ठीक रहता है, तो फिर शादी के बाद सब बदल की हो जाता है, मैं पहले बहुत अच्छा लड़का था, लेकिन अब सबसे बुरा बन गया हूँ, तुम मुझे कहती हो कि अपने परिवार को छोड़ दो, यही बात अगर मैं तुम से कहूँ, कि तुम अपने परिवार से बात करना बन कर दो, उनको छोड़ दो, तो क्या तुम उनसे बात करना बन कर दोगी? क्या तुम उनके बगहर रह पाओगी? क्या तुम उनके नजर में अच्छी रहोगी? क्या तुम उनके निजर में अच्छी रहोगी? क्या तुम उनके निजर म